Hey guys, this is me Hasan and welcome to Hassan Academy. तो हम लोग इस channel में chemistry and pharma related topic discussion करते रहते हैं। तो आज ए, फिर एक pharma रिलेटेड टॉपिक ही है जिसका हेडिंग है top pharma colleges other than NIPER. देखो इस टॉपिक पे मैंने और एक वीडियो बनाया जो part 1 था, ये part 2 होगा। देखो उस पहला वाला जो part 1 था, part 1 में कितना मैं NIRF ranking number 1 से लेके 15 तक ही लिया हूँ और उनमें से चार फोर NIPER उसमें आता है, तो फोर NIPER को मैंने लिस्ट से बाहर रखा। सिर्फ जो अदर देन NIPER है उनके बारे में ही मैंने वहाँ पे बोला था। तो इसमें भी अदर देन NIPER ही बोला जाएगा क्योंकि NIPER के बारे में मैं पूरा डिस्कशन NIPER के बारे में ही होता रहता है, तो ये अदर देन NIPER है। देखो NIPER में टोटल एमएस के लिए, MS, M Pharm and MTech pharma के लिए जो टोटल सीट है वो है eight five nine, eight hundred and fifty nine and that is not enough, क्योंकि हमारा बच्चे इतना ज़्यादा है जो NIPER में Counselling के लिए बुलाया वो ही I think 2400 को बुलाया गया इस बार। तो इतना ज़्यादा स्टूडेंट है, उनमें से सिर्फ 859 ही आफ्टर ऑल सिलेक्ट होगा। बाकी जो भी बच्चे हैं कहीं ना कहीं दूसरा अच्छा कॉलेज ढूंढना ही पड़ेगा। और काफ़ी लोग आ, मुझे उनका कॉलेज का नाम वगैरह दे के बोल रहा था कि इसको लिस्ट में क्यों नहीं रखा। उसका पीछे रीज़न ये है कि मैं NIRF ranking ही फॉलो कर रहा हूँ, तो उनमें जो टॉप लिस्ट होगा मैं उनको ही रख सकता हूँ, कोई दूसरा मैं आ, किसी कॉलेज भी को भी ऐसे नहीं रख सकता। तो NIRF ये रैंकिंग जो है ना ये 2020 का है, ठीक है ना, लास्ट ईयर का। एक्चुअली इस बार के लिए आपको लास्ट ईयर का रैंकिंग ही देखना पड़ेगा क्योंकि इस बार का जो रैंकिंग होगा ना उन्होंने सितंबर से काम शुरू करता है और आने वाला अगले साल का मार्च अप्रैल तक जाके लिस्ट निकलता है। तो आप 2021 नहीं 2020 का ही लिस्ट फॉलो करना पड़ेगा। और NIRF basically क्या होता है, NIRF के बारे में मैंने DETAILS बताया है, फिर भी एक बार बोल देता हूँ। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, ठीक है ना। तो इनको काम दिया गया है 2015 से बाय MHRD की तरफ से। तो उन्होंने 2015 से उनका काम ही ये है, इंडिया का जितना भी इंस्टीट्यूट है, सिर्फ pharma नहीं, जितना फील्ड का जितना इंस्टीट्यूट है सबका वो रैंकिंग करता है। तो आपको इंडिया का जो बाकी इंस्टीट्यूट के बारे में पता नहीं रहेगा सबका, तो आप फॉलो कर सकते हैं इनका रैंकिंग। तो और उनका रैंकिंग किस तरह से देखा जाता है उनके बारे में मैं वीडियो बनाया कि उनका रैंकिंग में इंडिविजुअल पैरामीटर होता है जिसमें वो मार्किंग करता है और उसके बाद जाके फाइनल एक रैंक होता है। तो जो मार्किंग है उसमें कुछ पैरामीटर जैसे रहता है, TLR हो गया, जैसे ग्रेजुएशन आउटपुट हो गया, तो इस सब में स्टूडेंट को ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अगर TLR ठीक ठाक है तो मतलब टीचिंग काफ़ी अच्छा होता है, उसमें फैकल्टी ज़्यादा है, ऐसा सोच सकते हो। जियो अगर ग्रेजुएशन आउटपुट ज़्यादा है तो आ, तो आप ये मान सकते हो कि उनमें बच्चे प्लेस्ड हो रहे हैं या फिर पैकेज ठीक ठाक दे रहे हैं। हालांकि और कुछ पैरामीटर है जैसे RCB वगैरह, उसमें कितना पब्लिश किया उन्होंने रिसर्च पेपर वगैरह या कितना फंड मिला, वो सब देख सकते हो। तो देखो जो भी NIPER JEE का Counselling अटेंड करने वाले हो बच्चे, उनके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन लगेगा जो मैं वीडियो के लास्ट में देखा दे, बोल दूंगा। तो सबसे पहले आप ये लिस्ट का, हाँ लिस्ट का तो स्क्रीनशॉट लास्ट में बोल दूंगा। सबसे पहले मैं एक बार लिस्ट बोल ही देता हूँ, इसमें इतना खास कुछ है नहीं। जो कोई भी कॉलेज के बारे में डिटेल्स में जानना होगा आप आ, उस कॉलेज के बारे में सर्च करके खुद जानेंगे, ना कि मुझे ईमेल करोगे, ठीक है। <laughs> बच्चे ईमेल करते रहते हैं मुझे कब फॉर्म फिलअप खुले होगा ऐसा वगैरह, वो सब आप खुद देखना है। देखो सबसे पहले जो कॉलेज इस लिस्ट में मैंने रखा हूँ जो कि एनआईआरएफ रैंकिंग 16 में आता है वो है बिट्स रांची। तो बिट्स पिलानी जो है ना वो उसका रैंकिंग काफ़ी आगे है, आई थिंक सिक्स में है, आई थिंक सिक्स में है शायद, आप एक बार कंफर्म हो लेना। उनका सिक्स में है तो इनका रैंकिंग है सिक्सटीन में, ये झारखंड में है। और जो पिलानी वाला है ना वो राजस्थान में था। तो ये काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है, बिट्स पिलानी हो बिट्स रांची हो, हालांकि वो थोड़ा फीस ज़्यादा है, अगर आप एफोर्ड कर सकते हो तो जा सकते हो, काफ़ी अच्छा कॉलेज है। उसके बाद लिस्ट सेकंड लिस्ट में जिसका नाम आया वो है निरमा यूनिवर्सिटी। काफ़ी नाम है इनका, आप सुना होगा, निरमा यूनिवर्सिटी गुजरात में है, अहमदाबाद में है। इनका लिस्ट में एनआरएफ रैंकिंग है सेवनटीन। तो SRM institute of science and technology ये है तमिलनाडु चेन्नई में, ठीक है ना। SRM institute one of the best institute पहले से ही था और उनका रैंकिंग पहले बहुत अच्छा था। हालांकि 19 रैंक बुरा नहीं बोल सकते आप, इंडिया में इतना ज़्यादा इंस्टीट्यूट है, उनमें कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, तो उनमें 19 रैंकिंग में है। ये इंस्टीट्यूट के बारे में मुझे पहले से थोड़ा बहुत पता था, मेरा एक टीचर यहाँ से पास आउट था तो उन्होंने इसके बारे में बहुत बोला था। काफ़ी अच्छा कॉलेज है ये, ठीक है ना। तो जो भी साउथ इंडिया ज़्यादा प्रीफर करते हो आप ये सब देख सकते हो, J S S college of pharmacy and Annamalai college and ये एस आर एम हो गया, और दो चार कॉलेज था। तो ये हो गया नंबर थर्ड, ये गया, ये तमिलनाडु में है S R M institute of science and technology. उसके बाद देखो ये नंबर फोर में है, रैंकिंग ट्वेंटी में है, बानस्थली विद्यापीठ है, राजस्थान, राजस्थान में है। राजस्थान का जो बानस बानस्थली लोकेशन है वहाँ पे है, तो आप इनके बारे में देख लेना, मुझे थोड़ा कम पता है, ठीक है। अमिती यूनिवर्सिटी नोएडा, ये तो सबको सबने सुना होगा, अमिती यूनिवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, यूपी में है, यूपी का गौतम बुद्ध नगर में है अमिती यूनिवर्सिटी। एंड uh, मैं बोल दूँ, देखो आपको कॉलेज सिलेक्शन को लेके ना कुछ चीज़ में जैसा ध्यान देना है, मैंने बोला था पहले, तो उनमें से जो एक प्लेसमेंट है, कॉलेज का प्लेसमेंट किस तरह कितना होता है उसमें आपको ध्यान देना है। तो कुछ लोग प्लेसमेंट के अलावा कैंपस भी थोड़ा बहुत देखता है, कैंपस कितना ठीक ठाक है। तो ये देखो अमिती यूनिवर्सिटी का कैंपस काफ़ी बड़ा है, तो काफ़ी ब्यूटीफुल कैंपस है आप बोल सकते हो। एंड उनका प्लेसमेंट भी ठीक ठाक है, काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट है, आप देख सकते हो डिटेल्स में जाके। उसके बाद आ गया Poona college of Poona college of pharmacy, ये है पुणे पे, महाराष्ट्र में है, आप इनके बारे में देख लेना।
और उसके बाद है पंजाबी यूनिवर्सिटी जिसका रैंकिंग है two twenty three N I R F ranking, और ये है पंजाब पटियाला में, ठीक है। तो देखो दो कॉलेजेस है सेम नाम का, आप कंफ्यूज मत होना। जो पहला वाला कॉलेज में लिस्ट वन में बोला था पार्ट वन वीडियो में, वो है पंजाब यूनिवर्सिटी, नॉट पंजाबी। उनका रैंकिंग तो आप सबको पता है एन आई आर एफ रैंकिंग टू में है, और वो है चंडीगढ़ में, और ये है पटियाला पंजाब में है। देखो इसके, इस कॉलेज के बारे में मैं थोड़ा बहुत बोल दूंगा। देखो कॉलेज आप जो भी ये टी एल आर वगैरह हो गया, जियो हो गया, या फिर campus placement, all this thing you have to see, okay. But इसके अलावा और एक चीज़ है आपको थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि किसी कहीं ना कहीं मैटर करता है देखना, वो है आपका उसमें फीस वगैरह कितना है, कोर्स फीस, क्योंकि इंडिया में ज़्यादातर मिडिल क्लास लोग हैं तो इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा फीस अफोर्ड करना मुझे ठीक नहीं लगता। बाकी इस कॉलेज में फ़ीस काफ़ी कम है, पंजाबी यूनिवर्सिटी, आप जितना हो सके अपना बेस्ट ट्राई करो, फीस कम है, ठीक है ना। आपका पूरा दो साल का जो एवरेज सब मिला के फीस ये एक लाख दस दस हज़ार के अंदर हो जाएगा, ठीक है ना। और बाकी एक कॉलेज का फीस है, बाकी आपका थोड़ा बहुत जो भी है। तो इन इनके बारे में मैं और थोड़ा बोल दूंगा, क्योंकि मेरा एक दोस्त था जिनका जीपेट रैंक काफ़ी अच्छा था, ठीक है, बट अनफॉर्चुनेटली NIPER का रैंक सिक्स हंड्रेड में था, और उस टाइम टू थाउजेंड एटीन में NIPER में सीट भी कम था, तो उनको कॉलेज ही चाहिए था और टॉप थ्री में ऐसा चाहिए था, ऐसा कुछ जो भी था रीज़न जिसकी वजह से उनका सीट नहीं मिला। तो उन्होंने पटियाला यूनिवर्सिटी से पंजाबी यूनिवर्सिटी में ज्वाइन हो गया था कॉलेज के लिए, और वहाँ से कंप्लीटेड हो कर लिया टू थाउजेंड ट्वेंटी में, और जॉब भी मिल गया। वहाँ पे देखो प्लेसमेंट सेल भी है ताकि आपको जॉब वगैरह की कोई इशू नहीं, नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। और वहाँ पे कुछ कुछ जो डिपार्टमेंट है मैं बोल देता हूँ, तो उनमें फार्मास्यूटिक्स है, फार्माकोलॉजी है, केमिस्ट्री है और फार्मेसी प्रैक्टिस है, और उसके अलावा कॉग्नोसी भी है। देखो ये जो भी कॉलेजेस आगे भी बोला ना, मैं बोलने के लिए भूल गया, ज़्यादातर कॉलेजेस में जो सीट मिलने का क्राइटेरिया है वो है GPAT rank. You have to have a good GPAT rank, then only you can get seat out there. और पंजाबी यूनिवर्सिटी में भी जीपेट रैंक काफ़ी अच्छा चाहिए, हालांकि अगर आपको कॉग्नोसिव में सीट चाहिए तो जीपेट रैंक थोड़ा पीछे होने से भी हो जाता है। और कोलॉजी या फिर स्यूटिक्स काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग है वहाँ पे, कोलॉजी, स्यूटिक्स एंड केमिस्ट्री, तो आपको जीपेट रैंक अच्छा हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। पंजाब यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा जीपेट टॉप रैंक चाहिए और इनमें थोड़ा विद इन फाइव हंड्रेड होने से भी आप अप्लाई कर दो, फाइव हंड्रेड से पीछे होने से भी अप्लाई कर दो। और अगर कोई पंजाब का स्टूडेंट देख रहे हो, आपके लिए उधर सीट रिजर्व रहता है, और वहाँ पे जो बैचलर करके आता है ना इसी यूनिवर्सिटी में, तो उनके लिए भी कुछ सीट रह जाता है, तो उनको सीट मिलने का चांस ज़्यादा है। और बाहर का जो भी नॉर्मल स्टूडेंट है उनके लिए थोड़ा बहुत सीट रह जाता है। तो आप लोग फिर भी ट्राई करो पंजाबी यूनिवर्सिटी, ये काफ़ी अच्छा है। तो आप इनके बारे में और details देख लेना अगर इंटरेस्टेड हो। इसके बाद है बीसीबी। बीसीबी फुल फॉर्म है बॉम्बे कॉलेज ऑफ फार्मेसी। ये ट्वेंटी फोर रैंकिंग में आ रहे हैं और इनका लोकेशन है मुंबई, महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र में बहुत सारा अच्छा अच्छा कॉलेजेस है। तो ये 24 रैंकिंग में है और इनके बारे में DETAILS देख लेना, फीस वगैरह देख लेना। आई थिंक फीस थोड़ा ज़्यादा है, पर ईयर टू लाख के आसपास होगा शायद, टू लाख और मोर देन टू लाख है। उसके बाद है दीपसार। मुझे कॉलेज के बारे में जितना ईमेल वगैरह आया ना कि हमारा कॉलेज का रैंकिंग क्यों नहीं है, ज़्यादातर बच्चे दीपसार दीपसार का है। फाइनली आपका रैंक आ गया है, टू ट्वेंटी सिक्स में है आपका रैंक। एंड दीपसार के बारे में तो ऑलमोस्ट सबको पता रहता है। इनका फुल फॉर्म है Delhi Institute of Pharmaceutical Science and Research, ठीक है ना। और देखो दीपसार के बारे में मैं और कुछ बोल दूंगा क्योंकि लोग काफ़ी इंटरेस्टेड है दीपसार के बारे में। उनका जो आपका टोटल खर्चा है ना, खर्चा काफ़ी कम है। I mean fees around 1.5 lakhs के आसपास ही कॉलेज का फीस होगा, जो भी हो। और आप DETAILS देख लेना। उसमें डिपार्टमेंट रहता है आपका pharmaceutical quality assurance, pharmaceutical chemistry, pharmaceutics, pharmacology, hospital pharmacy बोल के उनमें एक नया डिपार्टमेंट है, नया तो नहीं मतलब एमफार्म के लिए, और क्लिनिकल रिसर्च के ऊपर भी है एमफार्म। तो आप दीपसार के बारे में और कुछ जानना है तो देख लेना। और दीपसार में सीट मिलने का जो क्राइटेरिया है जीपेट है, सब में जीपेट ही है ज़्यादातर, ठीक है। उसके बाद एक है S R I H E R, इसका फुल फॉर्म मैंने शॉर्ट फॉर्म लिख के रखा हूँ, फुल फॉर्म मैं बोल दूंगा, Shri Ramachandra Institute of Higher Education and Research. तो ये है आपका चेन्नई में, ठीक है ना, तमिलनाडु। तमिलनाडु पे भी काफ़ी सारा इंस्टीट्यूट है अच्छा अच्छा वाला। देखो इनका मैं और थोड़ा बहुत DETAILS देख रहा था क्योंकि इनका बारे में मुझे इतना पता नहीं था। तो मैंने जो कैंपस देखा, बहुत बहुत बड़ा कैंपस है और बहुत ब्यूटीफुल कैंपस है। आप देख लेना कैंपस वगैरह और बाकी प्लेसमेंट वगैरह देख लेना। हालांकि आपको किस प्रोसेस से देखना है वो मैंने सिखा दिया। एनआईआरएफ रैंकिंग का जो DETAILS वाला फोल्डर है उसमें जाना है और उसमें पूरा लिस्ट रहेगा और वहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन रहता है वो सब सही इन्फॉर्मेशन है, वो आप बिलीव कर सकते हो, गवर्नमेंट इन्फॉर्मेशन है, तो वो आप देख लेना। उसके बाद ये 26 रैंक हो गया। 27 में आता है आपका NIPER कलकत्ता, जिसको मैं यहाँ से हटा दिया हूँ क्योंकि NIPER, और यहाँ पे 18 में जो एक मिस हुआ ना, ये NIPER रायबरेली लखनऊ वाला, वो भी मैंने हटा दिया। तो देखो 28 में क्या आता है, महर्षि मार्कंडेश्वर, महर्षि मार्कंडेश्वर, ये अम्बाला में है, हरियाणा, ठीक है। मुझे इतना पता है नहीं इसके बारे में, आप DETAILS देखो। उसके बाद है L P U, Lovely Professional University, ये 29 रैंक में आ रहा है जो कि है पंजाब में। और लास्ट में एक ये कॉलेज जो 30 रैंक में आ रहा है, S B K M S doctor Bhanuben Nanavati college of pharmacy, ये है मुंबई में। तो इसका रैंकिंग है 30। और आप यहाँ तक आ, मुझे नहीं लगता मैं पार्ट थ्री बनाऊंगा इसका, क्योंकि 30 तक बहुत है जितना है टॉप 30 में।
आ, बहुत अच्छा अच्छा कॉलेज है, उसके पीछे मैं नहीं जाना चाहता, ठीक है ना। तो आप सबसे पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, दीप सर तक आ गया एंड दिस इज, ठीक है ना। इसके बाद देखो इस कॉलेजेस का जो भी एडवांटेजेस है और इस कॉलेजेस का नाम मैं क्यों बोल रहा हूँ अदर देन NIPER इसलिए बोल रहा हूँ। देखो आप जीपेट क्वालिफाइड हो, आप NIPER भी क्वालिफाई कर लिया, अगर NIPER में पीछे रैंक है या फिर किसी रीज़न से NIPER में नहीं मिल पा रहे तो मैं चाहता हूँ कि आपको एक अच्छा कॉलेजेस मिले जहाँ से आप एक अच्छा करियर का शुरुआत कर सकते हो। कोई भी इधर उधर का कॉलेज में मत जाओ यार, जीपेट क्वालिफाइड हो कहीं ना कहीं तो मिल जाएगा, बहुत अच्छा कॉलेज में मिल जाएगा, ताकि और स्टाइपेंड तो रहेगा ही, उसका तो टेंशन नहीं है, चाहे कहीं से भी पढ़ लो। मेरा बस इतना मानना है कि आप जितना हो सके अच्छे कॉलेज में जाने के ट्राई करो। और जो niper JEE लेके, niper JEE का Counselling लेके आपका अपडेट था ना, वो देखो उन्होंने कल एक नोटिस में बोल दिया है कि जो भी वो आपका एनेक्सर 1 का एफिडेविट कराना था ना, तो उनका कुछ बच्चों का प्रॉब्लम था जगह जगह में कि वो जो वहाँ पे लिखा था कि रुपीज़ टेन वाला नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर में ही करना है एफिडेविट, तो वो वाला पेपर कहीं पे मिल नहीं रहा था कुछ कुछ जगह में, तो उन्होंने बोल दिया दूसरा जितना भी है, कोई भी है रुपीज़ ट्वेंटी हंड्रेड जितना रुपीज़ का भी है उस में कर लो, कोई इशू नहीं है, उसमें हो जाएगा, बस अब नोटराइज एफिडेविट होना चाहिए और कोई इशू है नहीं। And people from Kerala, few of you call me, text me that you don't have the 10 rupees one, so no need to worry. You whatever you have, uh, in Kerala, I think only 100 rupees one is there in code, so whatever 100 rupees one is there, you just do in that only, no no need to worry. They they have already said that there is no issue regarding that. और एक अपडेट जो था ना, whoever interested for pharm uh, MBA, so for them there will be no group discussion and personal interview this time. So whatever your rank will be based on NIPER JEE, uh, and you have to uh, attend counseling based on that only. तो यही था, और कुछ ज़्यादा कुछ बोलना नहीं है, इतना ही है। और देखो हाँ, एक वीडियो आ जाएगा बहुत जल्दी, मैंने पहले दिया था how to which subject you may select for NIPER, इस तरह से एक वीडियो दिया था जहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपको सब्जेक्ट सिलेक्शन करना किस तरह से। देखो एज ए नाइपेरियन होने के खातिर मुझे ये कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वहाँ पे जो एक दो नया डिपार्टमेंट है जिसके बारे में आपको अभी इतना ज़्यादा पता नहीं है, किसी किसी को पता रह सकता है, अगर आपका सीनियर वगैरह है तो आपको थोड़ा बहुत पता रह सकता है, बट uh, मुझे लगता है कि मुझे ऐसा वीडियो एक दो बनाना चाहिए कि नया डिपार्टमेंट के लिए जिसके बारे में मैं थोड़ा बहुत बोल दूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए, क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद मेरा टाइम में मुझे ही पता नहीं था और शायद आप लोगों को भी ऐसा हो सकता है, तो मैं उनके रिगार्डिंग वीडियो बना दूंगा, अच्छे से बोल दूंगा कुछ डिपार्टमेंट जो कि नॉन कोर होने के अलावा हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट दे रहा है, काफ़ी अच्छा फ्यूचर उसमें आप कर सकते हो, एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो दैट्स ऑल एंड Uh, please uh, subscribe my channel and share with your junior, because uh, coming soon I'm going to up update all the uh, content regarding GPAT and uh, all. So that's all. Thank you everyone. Thank you for watching.